Hello friends, welcome back to my channel. मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं एक और नया डिज़ाइन लेके आई हूँ जो इस तरह से है। देखिए, बहुत ही इजी और बहुत ही अच्छा प्यारा सा डिज़ाइन है, जिसको हम किसी भी फुल cardigan में किसी में भी डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा तिरछी तिरछी इसकी बुनाई आती है। ये देखिए, इस तरह से है। ये देखिए, इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमने, हमें फंदों का कोई हिसाब नहीं है, जितने फंदे आपने डालने हैं ये सभी पे चल जाता है। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है, चार रो का है ये डिज़ाइन, सिंपल सा है और यहाँ से थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है क्योंकि ये नहीं तो सीधा आएगा, इसलिए ये थोड़ा थोड़ा तिरछा जाता है। तो चलिए बताती हूँ किस तरह से हमने इसको बनाना है। ये देखिए, राइट साइड से इस तरह से है और उल्टी साइड से ऐसा दिखता है। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। इससे पहले अगर आप प्लीज़ मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए और ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। यहाँ पे मैंने फंदे डाले हुए हैं, तो चलिए थोड़ा सा बॉर्डर बना के मैं आपको बता रही हूँ कैसे हमने शुरू करना है। सीधी सिलाई, पहली सिलाई डिजाइन की सीधी साइड से डलेगी, सीधी साइड से शुरू होगा। हम दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक फंदा इस तरह से पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा हम नीचे ही रहने देंगे। दो फंदे सीधे बनाए, एक फंदे को ऐसे पर्ल वाइज स्लिप किया, दो फंदे सीधे बनाए, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप किया, दो फंदे सीधे और एक फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक फंदे को हम बिना बुने ऐसे उतारेंगे, दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने उतारा, दो फंदे फिर से सीधे और एक फंदा बिना बुने उतारा। लास्ट का एज का फंदा है, इसको हम सीधा बना लेंगे। ये देखिए कि चाहे आप जितने भी डालेंगे इसके लिए फंदे, ये चल जाता है डिजाइन। दूसरी सिलाई उल्टी साइड से देखिए क्या कैसे हम बनाएंगे। जो फंदा हमने स्किप किया, स्लिप किया हुआ है, ये देखिए, जिसको हमने बनाया नहीं है उसको हम यहाँ पे भी स्लिप ही करेंगे और जो फंदे सीधे बनाए थे उनको हम इस तरह से उल्टी साइड को बनाएंगे। स्लिप किया हुआ फंदा बिना बुने ही उतारेंगे और आगे के दो फंदे उल्टे बनाएँगे। ये देखिए फिर से दो फंदे उल्टे, स्लिप किया हुआ फंदा फिर से स्लिप करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे। उल्टी रो हम पूरी इसी तरह से बनाएँगे। ये हमारी दूसरी रो है डिजाइन की। ये देखिए इस तरह से आगे का फंदा उल्टा ही बनाएँगे हम। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा तीसरी रो है, इस पे हम क्या करेंगे। तीसरी रो पे आ जाइए। अब जो फंदे हमने दो सीधे बनाए थे, ये देखिए सामने दिख रहे हैं, उनको हम करेंगे उल्टा। अब तीसरी रो में हम इनको दोनों को उल्टा कर देंगे इस तरह से, और जिस फंदे को स्लिप किया था इसको हम बना देंगे सीधा। ये देखिए आगे के फिर से दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, जिसको हमने स्लिप किया था उसको हम सीधी तरफ को बनाएँगे, और जो दो फंदे हमने पहली सिलाई में सीधे बनाए थे उनको हम उल्टा बनाएँगे। ये देखिए दो फंदे उल्टे और स्लिप किया हुआ जो फंदा था वो अलग से दिख रहा है, इसको हम सीधा बना लेंगे। ये देखिए दो फंदे उल्टे, ये हमारी तीसरी रो है डिजाइन की। दो फंदे उल्टे और स्लिप किया हुआ फंदा है उसको हम सीधा बना लेंगे। इसी तरह से हम इस डिजाइन की तीसरी रो कंप्लीट करेंगे। दो फंदे उल्टे बनाएँगे और स्लिप किए हुए फंदे बिना बुने जो फंदा लिया था उसको हम सीधा बनाएँगे। आगे का एज का फंदा है इसको भी हम सीधा ही बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से कुछ बन के आ रहा है। अब आएँगे हम रो नंबर फोर पे। ये देखिए इसमें हम उल्टी साइड से पूरी रो उल्टी ही बना देंगे। रो नंबर फोर हम पूरी रो उल्टी ही बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से। रो नंबर फोर फ्रेंड्स, इसको हम पूरा उल्टा ही बनाएँगे। तीसरी दूसरी रो हमने बनाई थी, जो स्लिप किया वो फंदा था उसको स्लिप किया था और दो फंदे उल्टे बनाए थे, तो इसमें हमारा पूरी रो ये उल्टी ही बनेगी, चौथी रो।
अब आ जाइए रो नंबर पाँच में, पांचवी सिलाई सीधी साइड से। अब हम क्या करेंगे, पहले हमने ये वाला फंदा स्लिप किया था, अब हम जो दूसरा इसके आगे वाला जो स्लिप पहले स्लिप किया था फंदा, इससे आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे। तो पहला फंदा हम सीधा, एक फंदा सीधा बनाएँगे और ये वाला फंदा हम स्लिप करेंगे। फिर आगे जो स्लिप किया हुआ था उसको हम सीधा बनाएँगे। दो फंदे स्लिप किए, एक फंदा, सॉरी दो फंदे सीधे बनाए और एक फंदा स्लिप किया। फिर से दो फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप किया। हमने स्लिप वो करना, पहले हमने ये वाला किया था, अब हम इससे आगे वाला, तभी हमारा डिजाइन यहाँ से चेंज, डिब्बी हमारी चेंज होगी। ये देखिए दो फंदे सीधे, एक फंदे को स्लिप किया। बनाना हमने सेम वही डिजाइन है, वही सिलाई रिपीट करनी है, लेकिन थोड़ा सा ये हमारा डिजाइन आगे पीछे हो जाएगा। ये देखिए इसको हम स्लिप करेंगे पर्ल वाइज ऊपर वाली साइड से लेंगे। हमने ऐसे नहीं लेना इसको, इस तरह से ऊपर वाली साइड को लेना है। ये देखिए दो फंदे हमने सीधे बनाए और तीसरे को स्लिप किया। आगे के दो फंदे हमारे सीधे यहाँ पे भी बचेंगे तो इसको भी हम सीधा बना लेंगे। अब हम आ जाते हैं छठी सिलाई उल्टी साइड से। इसमें हम फिर से वही करेंगे, दो फंदे हमारे उल्टे बनेंगे और एक फंदा स्लिप जो कि बिना बुने लिए है उसको हम बिना बुने ही लेंगे। बाकी फ्रेंड्स हमारा वैसे का वैसा रहेगा बनाने का तरीका, सिर्फ हमने आगे पीछे डिजाइन को करना है, तभी हमारा डिजाइन तिरछा आएगा, नहीं तो सीधा बन जाएगा। ये देखिए इस तरह से दो फंदे उल्टे, एक फंदे को हम बिना बुने उतारेंगे जैसे हमने पहली रो में बनाया। ये देखिए इस तरह से। अब आ जाइए नेक्स्ट रो में, इसमें भी हम वही करेंगे, दो फंदे हम, ये पहला फंदा हम उल्टा करेंगे और जो हमने यहाँ पे स्लिप किया हुआ फंदा है उसको हमने सीधा करना है। ये हमने पहले भी किया है, वही रो हमने रिपीट करनी है जो तीसरी रो हमने बनाई थी। ये देखिए स्लिप किए हुए फंदे को सीधा करेंगे, जिन फंदों को हमने उल्टा बना सीधा बनाया था फर्स्ट रो में उनको हम उल्टा करेंगे। वही पैटर्न हमने बार बार रिपीट करना है, लेकिन थोड़ा सा बस जब हमने फंदे को स्लिप करना है वो उसी का थोड़ा सा है, आगे पीछे का फंदा हमें स्लिप करना है। ये देखिए इसको सीधा बनाएंगे, दो फंदे उल्टे कर दिए जिनको हमने सीधा बनाया था और ये स्लिप किया हुआ फंदा इसको हम सीधा बना लेंगे। दो फंदे उल्टे बना लिए, और स्लिप किया हुआ फंदा सीधा बना लिया। दो फंदे उल्टे बनाए और स्लिप किया हुआ फंदा सीधा बना लिया। आगे के एक फंदा हम उल्टा कर लेंगे और आगे का ये वाला फंदा सीधा कर लेंगे। एज का स्टिच है, इसको हम सीधा कर लेंगे। अब उल्टी सिलाई हमारी पूरी उल्टी ही बनेगी, इसको बना के मैं फिर आगे बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा डिजाइन बनकर आएगा। अब हम क्या करेंगे, रो नंबर सेवन, हम अब ये वाला फंदा स्लिप करेंगे। देखिए यहाँ से जो आगे वाला है इसको हम स्लिप करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएँगे। अब ये वाला फंदा स्लिप करेंगे जो हमने पहले किया था, उससे आगे वाला हमें ध्यान यही रखना है, जो फंदा हम स्लिप करेंगे नेक्स्ट टाइम हम उससे आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे और जो दो फंदे हैं उनको हम सीधा करेंगे। ये देखिए इस तरह से दो फंदे सीधे, ये वाला स्लिप किया जो लास्ट उल्टा बनाया है हमने, दूसरा उसको हम स्लिप करेंगे। दो फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा ये पैटर्न बन के आएगा। ये फोर रो हमने रिपीट करनी है। इस तरह से ये राइट साइड से आएगा और लेफ्ट साइड से ऐसे आएगा। देखिए, तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आए और पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच. ये देखिए इस तरह से है। वीडियो को वॉच करने के लिए thank you so much. Bye bye. मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।